ईवीज को पॉपुलैरिटी को देखते हुए अभी बहुत सारे कंपनीज अपने टू व्हीलर को इंडियन मार्केट में उतार रही है, क्योंकि ऑटोमोबाइल फील्ड में प्रॉफिट इस टाइम काफ़ी हाई है और इसी प्रॉफिट को देखते हुए Godawari Motors ने लॉन्च कर दिया है अपना Eblu Feo electric scooter. तो जानी मानी कंपनी Godawari Motors ने अपने इस New Electric Scooter में क्या Features और स्पेसिफिकेशंस दिए हैं, सब कुछ आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसे और नए वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे और बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को भी प्रेस कर दे ताकि आपको हमारे वीडियोस मिले सबसे पहले। तो welcome to AutoInfo, चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। Eblu one of the biggest electric vehicle brand माना जाता है और ये ब्रांड कई तरह के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इंडियन मार्केट में प्रोवाइड करती है और इस ब्रांड का ई ऑटो, ई साइकिल और अब Electric Scooter भी लॉन्च हो गया है। तो Eblu Feo Godawari Motors से आने वाला पहला Electric Scooter है और इस स्कूटर को कंपनी के रायपुर फैक्ट्री में रेडी किया गया है। चलिए अब आपको इस स्कूटर के कुछ Features और स्पेसिफिकेशंस बता देते हैं। Range की अगर बात करें तो इस स्कूटर में आपको 110 किलोमीटर तक की Range मिल जाएगी और टॉप स्पीड की अगर बात करें तो इस स्कूटर का टॉप स्पीड है 60 kilometre per hour. Charging time की अगर बात करें तो इस स्कूटर को 0 टू 100% चार्ज करने में 5 घंटे 25 मिनट का टाइम लग जाती है। बैटरी पैक की अगर बात की जाए तो इस स्कूटर में आपको एक 2.5 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी पैक देखने को मिल जाती है और साथ ही प्लग पावर आपको इस स्कूटर में 60 वोल्ट तक की मिल जाएगी। और इस स्कूटर की टॉर्क की अगर बात करें तो इस स्कूटर में आपको 100 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाती है। कलर ऑप्शंस की अगर बात करें तो ये स्कूटर आपको पांच डिफरेंट कलर ऑप्शंस में देखने को मिल जाएगी। Cyan blue, wine red, jet black, grey और व्हाइट कलर का ऑप्शन आपको इस स्कूटर में देखने को मिल जाएगा। राइडिंग मोड्स की अगर बात करें तो इस स्कूटर में आपको तीन राइडिंग मोड्स दिया गया है, इको मोड, नॉर्मल मोड और पावर मोड। साथ ही आपको इस स्कूटर में high resolution A H O L E D headlamp, twelve inch alloy wheels, combined braking system, 7.4 inch digital colourful display और मोबाइल चार्जिंग पॉइंट जैसे कुछ Features आपको इस स्कूटर में मिल जाएगी। इस स्कूटर की डिलीवरीज की अगर बात करें तो इस स्कूटर का डिलीवरी 23 अगस्त से स्टार्ट हो गई है। प्राइस की अगर बात करें तो इस स्कूटर का एक्स शोरूम प्राइस रखी गई है ninety nine thousand nine hundred ninety nine rupees. On road price depend करता है कि आपके स्टेट में ऑन रोड प्राइस कितना है। तो आपको कैसा लगा Eblu Feo electric scooter, comment पर जरूर बताइए। और अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.